वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका lalkuanjunction से बहुत बहुत स्वागत है। जैसा आप सब जानते हैं, भोजीपुरा जंक्शन से काठगोदाम के बीच रेल विद्युतीकरण का कार्य चल रहा है, जो कि अब lalkuanjunction पहुंच गया है और यहां पर जो तार लगाने का काम है इसको फाइनल किया जा रहा है। तो सामने यहाँ पर आप देख सकते हैं एल के यू जो हमारे जंक्शन का कोड है वो आपको डिस्प्ले में यहाँ पर डिजिटल डिस्प्ले है जिसमें नज़र आ रहा होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लेटफॉर्म के ऊपर जो यहाँ पर ट्रैक है उस पर वायरिंग कर ली गई है। अभी सामने वाला जो प्लेटफॉर्म है उस पर तार लगना बाकी है, ब्रैकेट्स लग गए हैं, तैयारी कर ली गई है, लेकिन अभी सामने वाला जो प्लेटफॉर्म है उस पर अभी वायरिंग नहीं हुई है। तो प्लेटफॉर्म नंबर जो चार है उसकी वायरिंग भी आज से कल तक में हो जाएगी बहुत जल्द, ऐसी उम्मीद है, क्योंकि यहाँ पर रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के जो कार्य हैं उनको जल्द से जल्द फाइनल करा करके फिर सीआरएस निरीक्षण भोजीपुरा से लालकुआं के बीच में कराया जाना प्रस्तावित है। पहले पूर्व में डेट आई थी कि दो तारीख को होगा, लेकिन वो फिर कैंसिल हो गया क्योंकि कार्य भी अभी अधूरे हैं, पूरे नहीं हुए हैं। बहेड़ी में भी जो एसपी है वहाँ पर भी अर्थिंग का कुछ काम है वो चल रहा था। और आगे भी यहाँ पर lalkuanjunction पर जैसा आप देख सकते हैं अभी कि वायरिंग अभी पूरी तरह से नहीं हुई है, कुछ जगह तार लगना बाकी है ट्रैक्स के ऊपर। तो यहाँ पर फिलहाल आप देख सकते हैं lalkuanjunction का साइन बोर्ड दूर पर आपको दिख रहा होगा। इधर हमारे काठगोदाम की दिशा हो जाएगी।
For the kind attention of the passengers, train number 05370 down Lal Kuan Kashgarh Special Express is on platform number 5.
तो प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर देखिए वायरिंग जो है हो गई है, तीन नंबर प्लेटफॉर्म पर हो गई है, तार लग गया है देखिए। लेकिन अभी चार नंबर प्लेटफॉर्म जो है इस पर तार लगना बाकी है। यहाँ पर ब्रैकेट्स लग गए हैं।
कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या शून्य पाँच तीन सात शून्य down Lal Kuan Kashgarh Special Express platform क्रमांक पाँच पर खड़ी है।
पाँच नंबर की दिशा में देखिए जो तार है वो लगा लिया गया है। ये जूम करके हम आपको दिखा रहे हैं। इधर प्लेटफॉर्म ख़त्म हो जाता है। फिर
For the kind attention of the passengers, train number 05370 down Lal Kuan Kashgarh Special Express is on platform number
ड्रॉपर्स भी पड़ गए हैं तार के अंदर, जैसा आप देख सकते हैं। तो जो तार लग गए हैं इनको फाइनल किया जा रहा है, फाइनल टच दिए जा रहे हैं। और उम्मीद की जा रही है कि एक सप्ताह के अंदर मुझे लगता है कि lalkuanjunction तक जितने भी कार्य बीच में अगर छोटे-छोटे रह गए वो भी पूरे कर लिए जाएंगे और lalkuanjunction पर भी वायरिंग का काम कंप्लीट हो जाएगा। सामने इधर देखिए सेंचुरी पेपर मिल है दूर पर, जहां पर आपको धुआं उठता दिख रहा होगा। ये हम दूसरे छोर पर अब खड़े हैं। सामने बरेली की दिशा है, रामपुर की दिशा में ट्रेन जो जाती हैं। प्लेटफॉर्म के अब हम दूसरे एंड पर आ गए हैं, जहां से आपको वायरिंग का काम नज़र आ रहा होगा कि सामने देखिए जिस प्लेटफॉर्म से अभी हम शूट कर रहे हैं, प्लेटफॉर्म नंबर पाँच, यहाँ पर वायरिंग हो गई है। चार नंबर पर तार लगना देखिए बाकी है अभी। उसके बाद आपको फिर वायरिंग दिख रही होगी प्लेटफॉर्म नंबर तीन की दिशा में। तो तार लगने का काम जो है वो तेज़ी से lalkuanjunction पर जो है तार लगाने का काम किया जा रहा है, ताकि कोशिश हो रही है चौदह पंद्रह तारीख के आसपास तक मुझे लगता है कि सीआरएस निरीक्षण जो है मार्च में करा लिया जाएगा, क्योंकि वित्तीय वर्ष है, क्लोजिंग होनी है इकतीस मार्च से पहले पहले लक्ष्य है पूरा काठगोदाम तक करने का, और मुझे लगता है कि संभवतः कंपनी ये कार्य कर ले जाएगी। अभी मार्च का पहला हफ्ता चल रहा है और दूसरे सप्ताह तक अगर lalkuanjunction पर कार्य पूरे हो जाते हैं और सीआरएस निरीक्षण अगर हो जाता है चौदह पंद्रह तक, तो इसके बाद आगे हल्द्वानी की दिशा में वायरिंग होगी और फिर काठगोदाम तक तार पहुंचेगा धीरे धीरे, जिसके बाद अंतिम सप्ताह तक मुझे लगता है लाल कुआं से लेकर के काठगोदाम का जो हमारा सेक्शन है रेलखंड एनईआर जोन में, इस पर भी फिर वायरिंग हो जानी चाहिए। अब इधर का जो प्लेटफॉर्म नंबर एक के आगे का जो दृश्य है, जिधर हमारी यार्ड है लाइंस, आप देखिए यहाँ पर अभी क्रॉस बार्स लगनी बाकी हैं, वायरिंग अभी यहाँ पर होगी। इस साइड अभी पूरा पूरा रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य बचा है, जहाँ पर सबसे पहले बड़ी लाइन डाली गई थी अमान परिवर्तन में काठगोदाम तक, वो यही दिशा है, जबकि उस तरफ छोटी लाइन हुआ करती थी जो कि बाद में फिर बड़ी लाइन हुई। इधर सेंचुरी पेपर मिल है बरेली की दिशा, तो जो तार आए हैं उनको पीछे वाले प्लेटफॉर्म्स की तरफ ले जाया गया है। और ऊपर से पैदल पुल के हम आपको दिखा रहे हैं कि कॉशन के यहाँ पर साइन बोर्ड लग गए हैं, सावधान रहिए, पच्चीस हज़ार वोल्ट का करंट नीचे दौड़ रहा है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि पूरे ही पैदल पुल पर सुरक्षा जाली जो है वो दोनों तरफ लगा दी गई है और बहुत जल्द भोजीपुरा से लाल कुआं तक आपको सीआरएस निरीक्षण होता दिखेगा, जिसके बाद lalkuanjunction से जो रेलगाड़ियाँ चलती हैं बरेली की दिशा में और हावड़ा जाने वाली जो ट्रेन्स हैं विशेषकर, वो बरेली होते हुए जो जाती हैं उनको इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव फिर मिल जाएगा। तो सावधान देखिए यहाँ पर कॉशन का साइन बोर्ड पच्चीस हज़ार वोल्ट और पूरा ही पैदल पुल जो है उस पर अब सुरक्षा जाली लगा दी गई है। यहाँ पर ये ऊपर से lalkuanjunction का एक नज़ारा हम आपको दिखा रहे हैं। तस्वीर बिल्कुल बदल गई है, पहले डीजल लाइन थी, अब इलेक्ट्रिक लाइन सारा हो जाएगा जितना भी ये रूट है। तो lalkuanjunction की तस्वीर बिल्कुल बदल गई है यहाँ पर। और ये अब काशीपुर साइड जो लाइन हमारी जाती है आउटर पर lalkuanjunction के हम खड़े हैं, इधर lalkuanjunction है देखिए, और वायरिंग यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से की गई है।
ये ठोकर लगा दी गई है और ये जो कर्व पे ट्रैक जा रहा है ये जाएगा काशीपुर सिंगल लाइन आगे, जहाँ पर स्टॉप का बोर्ड लगा दिया गया है, तार यहीं तक खींचा गया है। अभी काशीपुर रूट पर वायरिंग शुरू नहीं हुई है, तो आउटर पर ला करके तार यहाँ पर छोड़ दिया है। और अभी काठगोदाम वाला जो सेक्शन हमारा जो ट्रैक जाता है उस पर अभी वायरिंग होनी बाकी है उस साइड lalkuanjunction में। तो जिधर काशीपुर वाली लाइन आती है हमारी बरेली से, उसको पहले इलेक्ट्रीफाइड किया गया है और जल्दी ही उधर भी अब तार लगाने का काम शुरू होगा। तो ये था एक छोटा सा अपडेट lalkuanjunction से।